आज हम बना रहे हैं गोभी आलू मटर। उसके लिए हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे around three to four tablespoons oil. फिर उसमें डालेंगे टू रफली चॉप्ड अनियंस और टू रफली चॉप्ड टोमेटोज़। उसको अच्छे से सौटे कर लेंगे। फिर डालेंगे फाइव गार्लिक्स, एक इंच जिंजर और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हमारे टोमेटोज़ पक जाएँगे और अनियंस ट्रांसल्यूसेंट हो जाएँगे, हम इसको कूल डाउन करके ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। फिर सेम कढ़ाई में हम लेंगे और टेस्ट टू स्पून्स ऑयल, उसमें ऐड कर देंगे हमारी गोभी। उसको five to seven minutes stir fry कर देंगे। गोभी जैसे कलर चेंज कर दे, हम उसको निकाल लेंगे। फिर सेम कढ़ाई में हम ऐड कर देंगे टू चॉप्ड पोटैटोज़। इसको around three to four minutes ही सौटे करेंगे और इसको निकाल के साइड में रख देंगे। फिर सेम कढ़ाई में हम ऐड करेंगे और टू स्पून्स ऑयल, एक सिनेमन स्टिक, तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और तीन से चार लौंग। फिर जो हमने वो ग्राइंडिंग जार में अनियंस और टोमेटोज़ निकाल लिए थे, उसके पेस्ट बना के हम ये पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम ऐड करेंगे two spoon red chilli powder, थोड़ी सी हल्द, मिक्स कर लेंगे। फिर ऐड करेंगे वन स्पून कोरिएंडर पाउडर, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर बंद करके हम पाँच मिनट हमारे मसाला को पकने देंगे। एक बार मसाला पक जाए, हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे आलू। आलू को अच्छे से मिक्स करके हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। जो पेस्ट हमने ग्राइंडिंग जार में बनाई थी वो थोड़ी बचती है, तो उसमें वन कप वाटर ऐड करके हम वही पानी इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और कवर करके हम इसको टेन मिनट्स पकाएँगे। उसके बाद हम ऐड कर देंगे गोभी और हमारा मटर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक स्वाद अनुसार मिक्स करके हम इसको 10 मिनट सिमर होने देंगे। जैसे ही वो सिमर होने लग जाए और उसके बाद पक जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। मिक्स कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे और डिलीशियस आलू मटर गोभी रेडी है।